Linear partial differential equations of first order, video number 7. Welcome all of you. Orthogonal family of surfaces, video number 2. देखो, इसी प्लेलिस्ट में ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की भी चर्चा हुई थी और इसी प्लेलिस्ट में ऑर्थोगोनल फैमिली ऑफ सरफेसेस की भी चर्चा हो रही है। दोनों में ही ऑर्थोगोनल वर्ड कॉमन है। ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी किसका था? ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी सरफेस पर फैमिली ऑफ कर्व्स का ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी निकाले थे। Orthogonal trajectory of family of curves on a surface. अभी क्या निकल रहा है? फैमिली ऑफ सरफेसेस के लिए ऑर्थोगोनल फैमिली ऑफ सरफेसेस निकल रहा है। सरफेस की बात कर रहे हैं इसमें हम लोग। तो पिछले वीडियो में आपने एक अप्रोच पढ़ा ऑर्थोगोनल सरफेसेस निकालने का, और इसमें हम लोग दूसरा अप्रोच पढ़ेंगे। To find orthogonal family of, to find orthogonal family of the family of surfaces, family of surfaces given by phi of uv equals to 0 or v equals to phi of u. Phi of uv equals to 0 or v equals to phi of u, given family of surfaces, given family of surfaces. पहला काम क्या करेंगे? We eliminate phi and form differential equation. ऐसे लिखो, eliminating arbitrary function phi from 1, we get differential equation of the family.
1। कैसा डिफरेंशियल इक्वेशन मिलेगा? P P plus Q Q equals to R जैसा। ये काम आप कर चुके हैं एक प्लेलिस्ट में, foundation and formation of linear partial differential equation में। आप चाहें तो इसके लिए यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, C video number 4, partial differential equations foundation and formation, foundation and formation, ये प्लेलिस्ट का टाइटल है फाउंडेशन एंड फॉर्मेशन। इसमें वीडियो नंबर 4 में यही चीज़ है। अभी भी हम बताएंगे आपको, लेकिन अगर आप बहुत डिटेल में देखना तो वहाँ देख लें। The differential equation of orthogonal surface, ऐसे लिखा जाए, the differential equation of the family of orthogonal, of the orthogonal family, of the orthogonal family of surfaces is P dx plus capital Q dy plus capital R dz equals to 0. Number 3, it is total differential equation. अब टोटल डिफरेंशियल इक्वेशन भी एक चैप्टर होता है, एक पार्ट है, पोर्शन है डिफरेंशियल इक्वेशन का, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन का, तो उसका नॉलेज चाहिए। लेकिन मैंने ये देखा है कि जो प्रॉब्लम्स है वो हल्के से निपट जाते हैं ऐसे ही। यहाँ मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ, it is total differential equation, इसकी प्लेलिस्ट आपको अलग से मिलेगी। Solving it we get the orthogonal family, orthogonal family of surfaces. अब आइए क्वेश्चन देखिए, P Q R D R से किसके, dx dy dz dr से किसके, ये सब डिस्कशन पहले के वीडियोस में हो चुका है। कंसेप्ट का जो मैकेनिज्म है वो आपको हम समझा चुके हैं। वीडियोस क्रम से ही देखें, मैं बार बार बच्चों को ही बोलता हूँ, सारे वीडियोस क्रम से देखें, दावा है कि आपको सब चीज़ समझ में आएगा अगर आप समझना चाहेंगे तो। और हट कर लिए कि हमें समझना ही नहीं है तो फिर ना समझिए, फिर कौन समझा पाएगा। Example 1, find the family orthogonal to, find the family orthogonal to the family phi of z into x plus y whole square comma x square minus y square equals to 0। इस पूरी व्यवस्था का एक नेटवर्क कनेक्शन बना दे रहा हूं। Phi is a function of, या पहले इसको ऐसे लिखा जाए, phi of uv equals to 0 where u equals to z into x plus y whole square, v equals to x square minus y square, given family. और अब इसका network, phi is a function of u and v. U and v both are functions of x, y, z. X, Y, Z. <clears throat> V is also function of x, y, z. और इस पूरी व्यवस्था में z is a function of x and y. Phi को एलिमिनेट करके डिफरेंशियल इक्वेशन बनाने की प्रक्रिया डायरेक्ट तो आप कर ही नहीं सकते हैं, पूरा प्रोसेस होके गुजरना है।
Differentiating one partially with respect to x, differentiating one partially with respect to x, we get phi को x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, तो इस नेटवर्क से हम कैसे लिखते हैं, यूं समझो कि फाई से x तक आना है, कितने रूट हैं, फाई से u, u से x, phi से u, u से z, z से x, इसी प्रकार से v से होकर फाई से v, v से x, phi से v, v से z, z से x। अब लिखा है del phi upon del u, del u upon del x plus del phi upon del u, del u upon del z, del z upon del x। ये u root से हो गया, u से होकर इतना आएगा, u से होकर, इसी प्रकार से v से होकर। अगर ये नेटवर्क सही बना लिए तो ये सब लिखना आसान हो जाता है। Plus del phi upon del v, del v upon del x plus del phi upon del v, del v upon del z, del z upon del x equals to 0। Implies that del phi upon del u common ले लिए ब्रैकेट में, del u upon del x plus del z upon del x, इसको स्मॉल p से डिनोट करते हैं, small p del u upon del z plus del phi upon del v common हो गया, ब्रैकेट में क्या बचा, del v upon del x plus del z upon del x की जगह स्मॉल p लिख दिया, ये हो गया। Implies that del phi upon del u upon del phi upon del v बराबर minus dividing line del u upon del x plus p del u upon del z divided by del v upon del x plus p del v upon del z। उल्टा कर दिए, उल्टा कर दिए, है ना, उल्टा हो गया, ऊपर रहेगा v sorry और नीचे रहेगा u। अब ठीक है, समझ रहे हो ना? इस टर्म को उधर ले जाएंगे, फिर इतना हिस्सा इधर लाएंगे, इस पूरे को उसके नीचे ले जाएंगे। Number 2, similarly by differentiating one partially with respect to y, we get del phi upon del u upon del phi upon del y, del v equals to minus dividing line, y के रिस्पेक्ट हो रहा है तो del v upon del y plus जहां p आया वहां q आ जाएगा ना, del z upon del x की जगह del z upon del y आएगा, जिसको q से डिनोट करता है। तो small q del v upon del z और नीचे del u upon del y plus small q del u upon del z। Number 3, 2 और 3 का लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड को इक्वेट करिए, इस तरह से फाई एलिमिनेट हो जाएगा। फ्रॉम 2 and 3 minus भी बैलेंस हो गया, del v upon del x plus p del v upon del z divided by del u upon del x plus p del u upon del z equals to del v upon del y plus q del v upon del z divided by del v upon del y plus q del v upon del z। ओए v कहाँ से आ गया, u, ये रहा। फिर से देखो u और v चाहिए ना हमको, कहीं लिख लिया जाए, यहाँ लिख लें। U बराबर कितना था, z into x plus y whole square और v था शायद x square minus y square, देख लूँ। U z into x plus y whole square और v x square minus y square।
इनमें वैल्यूज फीड करिए, implies that del v upon del x 2x plus p into del v upon del z 0, नीचे आइए, del u upon del x 2z x plus y plus p into del u upon del z x plus y whole square equals to del v upon del y minus 2y plus q into del v upon del z 0, del u upon del y 2z into x plus y plus q del u upon del z x plus y whole square. अब भाई ये टू ये टू बैलेंस कर लिया जाए, implies that x upon 2z into x plus y plus p into x plus y whole square equals to minus y upon 2z into x plus y plus q into x plus y whole square. Cross multiply करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, P P plus Q Q equal to R जैसे रूप में इसको सेट करेंगे। हाँ, एक काम और हो सकता था ना इसी में, x plus y x plus y x plus y x plus y balance कर दो, तो इसमें से ऐसे ऐसे कर दो, एक एक स्टेप बचा लिया जाए, यह और यहाँ भी हटा दो और ये पावर हटा दो। अब implies that x into 2z plus q into x plus y ये रहा equals to minus y into 2z plus p into x plus y। सबको इधर ही ले आओ, implies that 2zx plus q into x into x plus y plus 2yz plus y into x plus y into p equals to 0।
चलिए पहले P वाला लिखते हैं, implies that y into x plus y into p, फिर q वाला plus x into x plus y into q और इक्वल्स टू, ये दोनों उधर जाके निगेटिव हो जाएंगे तो -2z common हो जाएगा और बचेगा x plus y। X plus y फिर से कैंसिल हो रहा है throughout, implies that yp plus xq equals to -2z। Number 3 तक हो चुका है। Number 4, that is capital P into small p plus capital Q into small q equal to capital R, PP plus QQ equal to R. Differential equation of orthogonal family, is capital P dx plus capital Q dy plus capital R dz equals to 0. That is capital P किसको लिखा आपने? Y को, तो हो गया y dx, capital Q x को plus x dy, capital R minus 2z को minus 2z dz equals to 0, implies that ये दोनों मिलकर के हो जाएंगे d of x y, ये है total differential, exact differential, minus 2z dz equals to 0. Integrating we get xy minus z square equal to c, where c is arbitrary constant, where c is arbitrary constant. ये था भैया। तो formation of differential equation by eliminating arbitrary function, ये इसमें मुख्य काम यही है। एक हल्का उदाहरण और देखें जिसमें डिफरेंशियल इक्वेशन ऑलरेडी दिया रहेगा, तो ये जो एलिमिनेट करके डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म करने का पूरा प्रक्रिया है ये कट हो जाएगा। अगले वीडियो में आपको हम पढ़ाएंगे Lagrange method for linear partial differential equations involving more than two independent variables. अभी तक जो चल रहा था ना उसमें तीन वेरिएबल्स थे एक्स वाई जेड, जिसमें कि जेड डिपेंडेंट वेरिएबल था, एक्स और वाई इंडिपेंडेंट वेरिएबल था, यानी z is a function of x and y। अब इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स की संख्या बढ़ाएंगे अगले वीडियो में।
Example 2, हल्का। Find the family of surfaces, find the family of surfaces orthogonal to the family of surfaces, orthogonal to the family of surfaces given by the differential equation, given by the differential equation y plus z multiplied by small p plus z plus x multiplied by small q equal to x plus y। एक स्टेप इसमें बच जाएगा ना, y plus z p plus z plus x q equals to x plus y, that is capital P P plus capital Q Q equals to capital R. Differential equation of orthogonal family is capital P dx plus capital Q dy plus capital R dz equals to 0. That is y plus z dx plus z plus x dy plus x plus y dz equals to r. ये टोटल डिफरेंशियल इक्वेशंस के चैप्टर में इस तरह के इक्वेशंस मिलेंगे। उस चैप्टर का ये सिंपलेस्ट इक्वेशन है सब, उसकी प्लेलिस्ट आपको अलग मिलेगी, लेकिन यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। देखो, implies that x dy plus y dx, दिख रहा है आपको? कहाँ कहाँ दिख रहा है? X dy plus y dx plus y dz plus z dy, y dz plus z dy plus Z dx plus x dz, ये z dx plus x dz equals to 0 implies that ये तीनों एग्जैक्ट डिफरेंशियल्स हैं। पहला है d of x y plus, दूसरा है d of y z plus, तीसरा है d of z x equals to 0। Integrating we get, integrating we get x y plus y z plus z x equal to c, यही आंसर आ गया। Where c is arbitrary constant, ये लिखना जरूरी है, where c is arbitrary constant. छोटा वीडियो हो गया ये, क्योंकि अब इसमें क्वेश्चन नहीं उठाएंगे और टॉपिक चेंज करना है, इसलिए वो अगले वीडियो में क्या बताना है आपको हम बता चुके हैं। Thank you.